इंटरनेशनल क्रिकेट में चुपर रमाता ओनलाइन सटा बेटिंग ना गेर काईदे आर्थी टान्जेक्शन ना नेटवर्क नो सूरत इकोसेल द्वारा परदा फाश करी डिंडोली ना राजमहेल शॉपिंग सेंटर नी त्राण दुकान मा दरोडा पाडी अलग अलग बैंक नी 44 पासबूक, चुम्मोतेर सिंक काड, 53 डेबिट काड, 38 अधार काड, 5 मोबाइल फोन अने लैप्टोप बगेरे साथे त्राण नी धर पकड़ करी काईदेसनी कारेवाही हाथ दरी छे सूरत पोलिस ने मलेली बातमिना आदारे इकोसेल अने एसो जी नीटी में डिंडोलीना राजमेहल शॉपिंग सेंटर नी दुकान नंबर 170 मां शीव एंटरप्राइस नामे ओनलाइन कपड़ा विचानी दुकान सहीत त्राण अलग-अलग दुकान मां दरूड़ा पाड़ा हाता हरीश उर्फे कमलेश जरीवाला सुनिल चोधरी अनेस रूशिकेश अधिकार शिंदे वग्गेरेने जड़पी पाड़ी तेमनी पासे थी त्राण मोबाइल कब चलीदा हाता बड़े तोर पे नुकसान पहुँचे इस तरह से एक नेटवर्क चल रहा था जिसकी इन्फोर्मेशन हमें मिली जिसके आदार पे सूरत शेयर क्राइम ब्रांच की एकनॉमिक कॉफेंस सेल ने सोजी को साथ रखके एक उपरेशन किया और उसमें चार अपरादियों को अभी तक पकड़ा गया है एक अपरादी है हरीश और फे कमलेश जरीवाला दूसरा है रिशिकेश शिंदे तीसरा है हुफेजा, कॉसर, मकासरवाला और चोथा है राजशा ये सभी लोग डिंडोली, राजमहल, मौल के ग्राउंड फ्लोर पे 119 नमबर की दुकान में बैठ कर अलग-अलग व्यक्तियों के डॉक्यूमेंट्स आइडेंटिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स लेके उनके नाम पे बैंक अकाउंट शुरू कराते थे सीम काड भी लेते थे, उस सीम काड की जरूरत बैंक अकाउंट खुलाने के लिए पड़ती थी, तो गलत दस्तावेजों के आधार पे सूरत मुनिस्पल कॉर्परेशन से गुमाशता धारा का लाइसेंस लिया जाता था, सीम काड लिया अकाउंट और एक सेट ओफ डॉक्यूमेंट्स इसका 40,000 रुपया हुफेजा कोसर इनको देता था, हुफेजा कोसर की भी अरेस्ट की गई है, एक और व्यक्ति है राजशाह उसको भी पकड़ा गया है, हुफेजा कोसर इन बैक अकाउंट्स को हार्दिक महता और उसके आदमियों की टीम को देता था, हार्दिक महता एमदाबाद से ओपरेट करता था हार्दिक अने रुशिकेश नी पुछपरचना आधारे पोलिस टीमें हुजेफा मकासरवाडाने दबोच्यो हतो हुजेफानी पुछपरच मा युक्रेन ना एना राई किशन द्वारा जे सुचना अपवामा आवती हती तेना तमाम डेटा मोबाईल अने लैपटोप मा अने ते घरे होवानी कबुलात करी हती जेथी पोलिस टीम हुजेफाना घरे पहुचे ते पैलाज तेना बाई हुसेण मकासरवाडाए मोबाईल अने लैपटोप फॉर्मेट करी दिदू हतो जेथी पोलिस अवड़ोँ मा मुकाई छे अने बैंक पासे समगर डिटेल मांगवामा आवी छे उसकी अभी तलाश पुलिस के द्वारा की जा रही है बाकी और भी आठ से नो व्यक्तियों के नाम अभी तक जानने को मिले हैं जो इस नेटवर्क को चलाने में अपरादिक भूमी का अदा कर रहे थे उन सभी को पकड़ा जाएगा इंटरनेशनल स्पोर्ट्स में जिसमें T20 क्रिकेट, टैनिस, फुटबॉल, लॉन टैनिस, कसीनो इन सभी पे गेमिंग साइट्स, बैटिंग साइट्स चलाके उसकी हारजीत का पैसा इन अकाउंट्स में ट्रांजेक्ट किया जाता था एक मात्र IDBI बैंक के ही जितने अकाउंट्स मिले हैं, उनमें 1217 करोड रुपे से ज़्यादा की ट्रांजेक्शन अभी तक होने को हमारे ज्यान पे आई हैं IDBI बैंक के तीन अकाउंट हैं जिनमें 1217 करोड असी लाख 38,108 रुपे की ट्रांजेक्शन अभी तक ध्यान पर आई हैं ये सभी भारतिय एकनॉमिक सिस्टम को नुक्सान पहुचाने वाली एक्टिविटी है, यह मनी लॉंडरिंग की एक्टिविटी है, इसमें जितनी भी प्रुष्टियां हैं, जितनी गतिविदियां सभी अपरादिक हैं, इसके लिए अभी कंसर्ण्ट सभी एजन्सीज को जाएगा और हमारी टीम्स इसमें जो जो लोग शामिल हैं, उनके वुरुद में काईदे के मुताबिक एक्टिविटी हैं, इकोसेल नी प्रात्मिक तपास मां हुजेफा मकासरवाडा नो मुबाइल फोन चेक करता, वाटसेप मां वर्क ग्रूप, ट्रेड टीम, स्टी और डीडबल्यू, शुन्य एक तथा शुन्य बे, तथा वर्क ग्रूप, तथा तेवाज नामना ग्रूप, टैलिग्राम नामनी एप्लिकेशन मां पण मड़ी आव्या हता, जेमा किशन प्लेटिनम, अमित अने हरेश नामनी व्यक्तिना विदेशी नमबरो, अने आर्थिक व बेवारो अंगेनी चैट हिस्ट्री, तथा वट्सेप अने टैलिग्राम थकी करवामा अविला विदेशी कॉल नी माहिती पन मड़ी हती, उप्रांत अमित ने युक्रेण ध्वारा मुकलवामा अविली लिंक मड़ी हती, जेमा CBTF T20 ना अलगलक कोस्ट खता, अने ते उप करतानी साथे, एक्सल शीट मा एकाउंट धारकनू नाम, आईडी, आई एफसी कोर सहीतनी माहिती मड़ी हती,